जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Khawar Shehzad और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और हमारी इस वीडियो में हम बात करेंगे 2023 में क्या मामला चेंजेस रहे थोड़े से प्रोसेस के हवाले से, और आगे 24 में क्या मामलात हैं, कैसे चल रहे हैं। तो कुछ जो मामलात बहुत रिपीडली चेंज हुए 2023 में प्रोसेस के हवाले से, बाकी प्रोसेस 24 में कैसे करना है, क्या कुछ है, उसकी एक अलग से वीडियो बना लेंगे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले देखते हैं चेंजेस क्या क्या हुई 23 के 23 में जो साल गुजरा है इसमें आप प्रोसेस के रिलेटेड क्या चेंजेस हुए। सबसे पहले जो बड़ी चेंज हुई 23 में वो थी अपॉइंटमेंट्स के हवाले से। पहले आपको पता है चूँकि अपॉइंटमेंट्स जो थी ऑनलाइन बुक हो रही थी, लेकिन 23 में एकदम सडनली austrianembassy ने अपना ऑनलाइन पोर्टल जो है स्टूडेंट रेजिडेंस परमिट और उसके वेरिफिकेशन लीगलाइजेशन के लिए अपनी ऑनलाइन पोर्टल को बंद कर दिया। मतलब आपको फिर से अपॉइंटमेंट्स लेनी पड़नी, बच्चों को आप लेते हैं दोबारा एम्बेसी को ईमेल करके वही पुराना फॉर्म डाउनलोड डाउनलोड करके उसके साथ अपने पासपोर्ट की कॉपी अटैच करके फिल करके आप एम्बेसी को ईमेल करते हैं और फिर आपको अपॉइंटमेंट मिलती है। सबसे पहले तो ये चेंज हुई प्रोसेस में 23 के अंदर। तो ये सडनली काफ़ी शौक था बच्चों के लिए, क्योंकि उनको अपॉइंटमेंट सिस्टम जब ओपन था काफ़ी आसानियाँ थी, लेकिन बच्चों ने बहुत बहुत अपॉइंटमेंट्स के साथ मामला किए, बहुत ज़्यादा अपॉइंटमेंट्स बुक हुई, 24 तक की अपॉइंटमेंट्स बुक थी, काफ़ी सारे मामला थे, जिसकी वजह से austrianembassy ने अपने प्रोसेस को और बेहतर करने के लिए, ताकि उनको पता हो कौन सा बंदा ठीक है या कुछ है, उसके लिए उन्होंने सिस्टम को बंद कर दिया, या और कोई टेक्निकल उनकी वजूहात होंगी, I don't know, लेकिन ये प्रोसेस उन्होंने बंद कर दिया सबसे पहले तो अपॉइंटमेंट के हवाले से। ये ये चेंजेस आई जो एक बड़ी मेजर चेंज थी एक पूरे प्रोसेस में। और उसके बाद 23 में और जो बहुत सारे मामला जहाँ पे स्टूडेंट बहुत भी बहुत सारे स्टूडेंट आए, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स आए, बड़ी एक जो चेंज थी उनके प्रोसेस में, बीच में एक मसला पड़ा था पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट का, जैसे आप सब लोगों को पता, बीच में austrianembassy ने दो दो प्रोसेस जो दो दो पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट जो हैं उनको लीगलाइज कराना शुरू कर दिया था। मतलब आपका अगर वो प्रॉपर स्ट्रिक्टली जो है थ्री मंथ्स वाले कैप में उसको काउंट करना शुरू हो गए थे, तो जो लोग पहले वेरिफिकेशन के टाइम पे अपना पीसीसी दे के आते थे, लीगलाइजेशन के टाइम पे वो एक्सपायर हो जाता था। बीच में एक बात आई कि जी उसको आरपी के टाइम पे आप लीगलाइज करा लेने या बना के, समटाइम्स कुछ लोगों के साथ उन्होंने ऐसे भी कर लिया, लेकिन कुछ लोगों के साथ ऐसा नहीं हुआ। उनको उन्होंने कहा जी दोबारा वेरिफिकेशन में डाला, उन्होंने सेकंड वेरिफिकेशन में डाला। फिर समटाइम्स ऐसे था कि कुछ की आरपी फाइल सबमिट हो गई, वो स्टिल वेरिफिकेशन में थे, फिर वो जब वापस आए पीसीसी फिर दोबारा उन्होंने लीगलाइज करके फिर सबमिट किए मजिस्ट्रेट्स को, तो फिर आरपी अप्रूव होके आई। ये एक मेजर चेंज थी जिसको उन्होंने चेंज करके फिर थोड़े टाइम काफ़ी कन्फ्यूजन रही बच्चों में, काफ़ी मसाइल रहे बच्चों को इसके हवाले से। तो फिर उसको चेंज करके austrianembassy ने अब दोबारा से पीसीसी का पुराना रूल कर दिया। अब वो सिर्फ एक पीसीसी जो है उसको लीगलाइज कर रहे हैं आजकल।
और उसमें थोड़ी सी जो बच्चों को कन्फ्यूजन थी, जो मसाइल थे, उनका मामले का हल हो गया है कुछ हद तक। तो ये कुछ चेंजेस हुई प्रोसेस के हवाले से। बाकी जो पूरा प्रोसेस है वो आपको पहले वो उसी तरह रहा, वेरिफिकेशन, लीगलाइजेशन, फिर उसके बाद आरपी, फिर उसके बाद वीज़ा डी, वो उसी तरह प्रोसेस चलता है सारा कुछ, और उसमें कोई प्रोसेस में सच चेंज नहीं है कुछ मेजर। और जो बाकी मामला जो हैं, जो और मेजर चीज़ें जो डेवलप हुई 2023 के अंदर, वो फाइनेंशियल्स के हिसाब से थी। पहली दफ़ा हमने ऐसा देखा कि 2023 में austrianembassy ने डायरेक्टली लोगों को रिजेक्शंस देना स्टार्ट की। उसके अलावा अकोमोडेशन के हवाले से बहुत सारे मसाइल थे जो 23 में लोगों ने फेस की है। सबसे पहले फाइनेंशियल्स के हवाले से अगर थोड़ी सी बात कर लें तो फाइनेंशियल्स के हवाले से तो काफ़ी मेजर डेवलपमेंट थी जिसमें लोगों ने जिसमें लोगों को उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से जज करना शुरू किया। लोगों के फाइनेंशियल मामला काफ़ी बेहतर तरीके से टाइट करना स्टार्ट किए उन्होंने। चेक करना शुरू किया पैसा कहाँ से आ रहा है, कहाँ से आया, किसने दिया, कौन देता रहेगा, लेजिट है नहीं है लेजिट। इन this case हमने ऐसा भी देखा कि बहुत सारे बच्चों को रिजेक्शंस भी आई। मतलब रिजेक्शन तो चलें ठीक है, रिजेक्शन में कुछ बंदा उनके साथ कुछ करके अपने डॉक्यूमेंट्स बेहतर करके कुछ लोगों ने अपने मामला सीधे भी किए, लेकिन उसके अलावा जो मेजर डेवलपमेंट्स थी वो ये थी कि उनकी आरपीज ही रिजेक्ट कर दी, कंप्लीट रिजेक्ट कर दी। अपील का हक दिया, लेकिन अपील को ओवरटर्न करना आपको पता है एक दफ़ा फुल रिजेक्शन आ जाए तो उसको रिजेक्ट उसको ओवरटर्न करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो वो काफ़ी मेरे अपने पास जो हैं कुछ मैं स्टूडेंट्स को जानता हूँ जिनको चार पाँच छः सात स्टूडेंट्स ऐसे थे जिनको फुल रिजेक्शन आई, जिन जो ओवरटर्न नहीं कर सके अपनी रिजेक्शन को। रिजेक्शन को ओवरटर्न करना फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। फाइनेंशियल मामला जो हैं वो काफ़ी ऊपर नीचे रहे, जिसकी वजह से काफ़ी मामला रहे। और इसके अलावा अकोमोडेशन के हवाले से मामला जो थे वो वो कुछ ज़रा मुश्किल हुए थोड़े से। कुछ ने प्रॉपर जज करना शुरू किया क्योंकि कुछ बच्चे थे जिन्होंने वो स्टूडेंट ड्रीम होम से लेके भेजे, वो उन्होंने रिजेक्ट किए क्योंकि उनके पास अकोमोडेशन थी नहीं। बच्चे यहाँ पे आए, उनके पास अकोमोडेशन नहीं थी, आरपी कलेक्ट करते हुए उनको परेशानी हुई और बाकी सारे मामला में उनको उनके लिए और कुछ मुश्किलात पेश आई। कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने बुकिंग डॉट कॉम से, क्योंकि बच्चों को अकोमोडेशन नहीं मिल रही थी, अकोमोडेशन का बहुत बड़ा मसला था, वो उनको अकोमोडेशन टाइमली मिलती नहीं थी, जिसकी वजह से उनका आरपी रुक जाता था। समटाइम्स आरपी होल्ड पे हो जाता था क्योंकि उनके पास अकोमोडेशन नहीं होती थी। कुछ इस किस्म के मामला थे, तो इस वजह से भी काफ़ी बच्चों को मुश्किलात रही। फिर उन्होंने स्टूडेंट ड्रीम होम पे बैन लगाया थोड़ा सा, बुकिंग डॉट कॉम या होटल की बुकिंग रिजर्वेशन पे भी उन्होंने कहा कि नहीं, इस पर आरपी अप्रूव नहीं होंगे, they need a proper contract, housing contract या अकोमोडेशन जो है किसी हॉस्टल में या किसी डॉम में हो, तो फिर उन्होंने एक्सेप्ट करना शुरू किया। ये एक मेजर डेवलपमेंट थी प्रोसेस में जो चेंज चेंज आया कुछ थोड़ा सा। उसके अलावा जो मामला थे थोड़े से वो इस हवाले से थे कि कुछ बच्चे जो आए जिन्होंने एडिशनल कोर्सेज अपने, जिनको एडिशनल कोर्सेज मिले थे, जिन्होंने अपने एडिशनल कोर्सेज क्लियर करने थे आके बिफोर they enrol अपने प्रॉपर कोर्स में, उन बच्चों को बहुत सारी मुश्किलात हुई। मतलब कुछ ऐसा भी देखने में आया कि कुछ लोग किसी और कोर्स के बैकग्राउंड में हैं, वो डिजिटल इमेज प्रोसेसिंग में आ गए या उनको डाटा साइंस के किसी कोर्सेज में डाल दिया, उनका बैकग्राउंड जो था वो बायोटेक्नोलॉजी या किसी ऐसी चीज़ से रिलेटेड था, जिसके बाद उनको यहाँ पे आके बहुत मुश्किल हुई, बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई। मैं काफ़ी बच्चों को ऐसे जानता हूँ जिनसे एडिशनल क्लियर करने में बहुत सारी मुश्किल हुई। तो फिर बच्चों ने अपनी या तो यूनिवर्सिटी स्विच की या फिर कोई और कोर्सेज ढूंढे या कोई और मामला किए, कुछ इधर से चले गए, कुछ ऐसा मामला हुए। तो डिपेंडिंग ये क्या उनका बैकग्राउंड था और क्या एडिशनल उनकी रिक्वायरमेंट थी, तो ये एक बड़ी जो थी सरप्राइजिंग एक एक सिचुएशन बनी हुई थी। यहाँ पे पिछले सेशन में भी कुछ बच्चे आए, अभी भी हैं जो जिनको मैं पर्सनली जानता हूँ, उनके एडिशनल क्लियर नहीं हो रहे बेचारों के, और वो इस वजह से कि यहाँ पे आगे कोर्स बहुत टफ है और जो है उनका बैकग्राउंड उससे मैच नहीं करता। तो ये एक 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 बच्चों के लिए काफ़ी परेशानी वाली बात बनी यहाँ पे आके। फिर उसके बाद कि आर पी अब कैसे अप्रूव कराएं, दोबारा रीन्यू कैसे कराएं, क्योंकि ज़ाहिर है अगर आपके एडिशनल कोर्सेज नहीं है तो आपको रेगुलर कोर्स में एनरोलमेंट नहीं होती, अगर रेगुलर कोर्स में एनरोलमेंट नहीं होती तो फिर आप ज़ाहिर है आर पी नहीं रीन्यू करा सकते, कुछ और मसाइल होते हैं। तो इन सब मसाइल ने बच्चों को काफ़ी जकड़ा रखा है यहाँ पे। ये एक बड़ा मेरे लिए सरप्राइजिंग था, काफ़ी बाकी सीनियर्स के लिए भी था कि ये इन्होंने क्या किया है, मतलब किसी और बैकग्राउंड के बच्चों को एडिशनल कोर्सेज पकड़ा के नए में एक ऐसे कोर्स में डाल दिया है जिसमें उनकी एक्सपर्टीज़ बहुत कम है। तो इन सब बच्चों के लिए काफ़ी मसाइल बने। तो ये सब ओवरऑल ट्वेंटी थ्री में ये मामला रहे। और इसके अलावा जो बच्चे आए उनके लिए काफ़ी अच्छा साल रहा मेरे हिसाब से। तो माशाल्लाह सबको जॉब्स मिली, पार्ट टाइम बच्चे काम कर रहे हैं, साथ साथ पढ़ाई भी कर रहे हैं, सब अपनी जगहों पे किसी तरह काम करके सेटल हो रहे हैं। जॉब्स के हवाले से काफ़ी साल्जबर्ग में तो बहुत बहुत बेहतर मामला रहे। स्टूडेंट्स ने कोशिश की, उनको जॉब्स मिली, उन्होंने अपना साथ साथ जॉब को कंटिन्यू करके साथ साथ पढ़ाई कर रहे हैं, सारा कुछ मामला कर रहे हैं। इस हवाले से उनके लिए काफ़ी बेहतर रहा। मेरे अपने पर्सनल एक्सपीरियंस में एक आध दोस्त हैं मेरे काफ़ी अच्छे, उनको जॉब्स मिल गई प्रॉपर फुल टाइम, उन्होंने डिग्री ख़त्म की तो लेफ्ट फॉर किसी और कंट्री में, वो आगे चले गए, उनको अच्छी बड़ी कंपनी में जॉब मिल गई, स्टडीज़ को अपने खैराबाद का अगले वीज़े लिया और उधर चले गए। क्योंकि उनसे भी ऐसा मामला था कि उनसे कुछ एडिशनल कोर्स, कुछ दूसरे कोर्सेज क्लियर नहीं हो रहे थे, उनका जी जॉब को प्रेफरेंस की, तो लोगों को जॉब्स भी मिली, जो लोग दूसरी कंट्री में मूव हो गए एज एन एम्प्लॉय। तो ये भी डेवलपमेंट होती रही ट्वेंटी थ्री में, ऐसे भी केसेस देखने में आए दो तीन। और बाकी ओवरऑल प्रोसेस में मैंने आपको बता दिया कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं थी, कुछ इसी किस्म की चेंजेस थी। फाइनेंशियल मामला बहुत स्ट्रिक्टली मॉनिटर हो रहे हैं, अभी भी हो रहे हैं और काफ़ी मेजर तरीके से चेक हो रहे हैं। तो उसके बारे में मेरी आपको यही है कि उस उस पर ज़रा ज़्यादा ख्याल किया करें। अकोमोडेशन का मामला जो हैं वो पहले से अपने टाइमली लेके सारे मामला करने चाहिए आप लोगों को। अगर आप ये सारे मामला कर लेते हैं तो आपके लिए ऑस्ट्रियन Visa Process जो है उसको करने के लिए काफ़ी आसानी हो जाती है। तो जैसे जैसे साथ साथ अपडेट आती जाएंगी, मैं स्टेप बाय स्टेप बाकी सारा कुछ भी अपडेट करता जाऊँगा। I know मैं थोड़ा सा आजकल ज़रा आउट ऑफ वो हूँ, थोड़ा सा कुछ अपनी मसरूफियत की वजह से है नॉल, लेकिन जैसे जैसे कुछ अपडेट्स आती जाएंगी आप लोगों के साथ शेयर करता जाऊँगा। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफ़िज़।